ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। देवियों सज्जनों, आप सभी को जय श्री कृष्ण, जय श्री राम, राधे राधे, हर हर महादेव। आप सभी भक्तगण भी बोलिए हर हर महादेव। आज की इस कथा में हम जानेंगे vishnuji की कथा के बारे में। vishnuji की ये पौराणिक कथा है। इस कथा को जानकर आप चकित रह जाएंगे। ऐसा इस कथा में क्या है, इसे सुनने के लिए आप वीडियो से अवश्य जुड़े रहें, जिससे आपको पता चले। आपने भगवान विष्णु के दशावतार की कथा तो पढ़ी या सुनी होगी, लेकिन हम इससे अलग हटके आपको ऐसी पौराणिक कथा बताने वाले हैं जिससे आपके शायद ही कभी पढ़ा या सुना होगा। आओ आज हम बताते हैं आपको भगवान विष्णु और गरुड़ जी की पौराणिक कथा के बारे में। ऋषि कश्यप की कई पत्नियां थीं, जिनमें से दो वनीता और कद्रू थीं। ये दोनों ही बहनें थीं जो एक दूसरे से ईर्ष्या रखती थीं। दोनों के पुत्र नहीं थे, तो पति कश्यप ने दोनों को पुत्र के लिए एक वरदान दे दिया। वनीता ने दो बलशाली पुत्र मांगे, जबकि कद्रू ने हजार सर्प पुत्र रूप में मांगे, जो कि अंडे के रूप में जन्म लेने वाले थे। सर्प होने के कारण कद्रू के हजार बेटे अंडे से उत्पन्न हुए और अपनी मां के कहे अनुसार काम करने लगे। दोनों बहनों में शर्त लग गई थी कि जिसके पुत्र बलशाली होंगे, हारने वाले को उसकी दासता स्वीकार करनी होगी। इधर सर्प ने जो जन्म ले लिया था, लेकिन वनीता के अंडों से अभी कोई पुत्र नहीं निकला था। इसी जल्दबाजी में वनीता ने एक अंडे को पकने से पहले ही फोड़ दिया। अंडे से अर्ध विकसित बच्चा निकला, जिसका ऊपर का शरीर तो इंसानों जैसा था, लेकिन नीचे का शरीर अर्धपक था। इसका नाम अरुण था। अरुण ने अपनी माँ से कहा कि पिता के कहने के बाद भी आपने धैर्य खो दिया और मेरे शरीर का विस्तार नहीं होने दिया, इसलिए मैं आपको श्राप देता हूँ कि आपको अपना जीवन एक सेवक के तौर पर बिताना होगा।
अगर दूसरे अंडे में से निकला उनका पुत्र उन्हें इस श्राप से मुक्त ना करवा सका तो वह आजीवन दासी बनकर रहेंगी। भय से बनीता ने दूसरा अंडा नहीं फोड़ा और पुत्र के श्राप के कारण शर्त हार गई और अपनी छोटी बहन की दासी बनकर रहने लगी। बहुत लंबे समय के बाद दूसरा अंडा फूटा और उसमें से विशालकाय गरुड़ निकला, जिसका मुख पक्षी की तरह और बाकी शरीर इंसानों की तरह था। हालांकि उनकी पसलियों से जुड़े उनके विशालकाय पक्ष भी थे। जब गरुड़ को यह पता चला कि उनकी माता तो उनकी भी बहन की दासी हैं और क्यों हैं, यह भी पता चला, तो उन्होंने अपनी मौसी और सर्पों से इस दासत्व से मुक्ति के लिए उन्होंने शर्त पूछी। सर्पों ने बनीता की दासता की मुक्ति के लिए अमृत मंथन निकला अमृत मांगा। अमृत लेने के लिए गरुड़ स्वयं लोक की तरफ तुरंत निकल पड़े। देवताओं ने अमृत की सुरक्षा के लिए तीन चरणों की सुरक्षा कर रखी थी। पहले चरण में आग की बड़े पर्दे बिछा रखे थे, दूसरे में घातक हथियारों की आपस में घर्षण करती दीवारें थीं और अंत में दो विषैले सर्पों का पहरा। वहां तक भी पहुंचने पहुंचाने से पहले देवताओं से मुकाबला करना था। गरुड़ सबसे भी भिड़ गए और देवताओं को बिखेर दिया। तब गरुड़ ने कई नदियों का जल मुख में ले लिया, ले पहले चरण की आग को बुझा दिया। अगले पथ में गरुड़ ने अपना रूप इतना छोटा कर लिया कि कोई भी हथियार उनका कुछ न बिगाड़ सका और सांपों को अपने दांतों दोनों पंजों में पकड़कर उन्होंने अपने मुख से अमृत कलश उठा लिया और धरती की ओर चल पड़े। लेकिन सब तभी रास्ते में भगवान विष्णु प्रकट हुए और गरुड़ के मुख में अमृत कलश होने के बाद भी उसके प्रति मन में लालच न होने से खुश होकर गरुड़ को वरदान दिया कि वो आजीवन अमर हो जाएंगे। तब गरुड़ ने भी भगवान को एक वरदान मांगने के लिए बोला तो भगवान ने उन्हें अपनी सवारी बनने का वरदान मांगा। इंद्र ने भी गरुड़ को वरदान दिया कि वो सांपों को भोजन रूप में खा सकेगा। इस पर गरुड़ ने भी अमृत सकुशल वापसी का वादा किया। अंत में गरुड़ ने सर्पों को अमृत सौंप दिया और भूमि पर रखकर कहा कि यह रहा अमृत कलश, मैंने यहाँ इसे लाने का अपना वादा पूरा किया और अब यह आपके सुपुर्द हुआ। अब मैंने यह आपको सौंप दिया, लेकिन इसे पीने के आप सभी स्नान करें। इसे पीने से पहले आप सभी स्नान करें तो अच्छा होगा।
जब वे सभी सर्प स्नान करने गए तभी वहां अचानक से भगवान इंद्र पहुंचे और अमृत कलश को वापस ले गए। लेकिन कुछ बूंदें भूमि पर गिर गईं जो घास पर ठहर गई थी। सर्प उन बूंदों पर झपट पड़े, लेकिन उनके हाथ कुछ न लगा। इस तरह गरुड़ की शर्त भी पूरी हो गई और सर्पों को अमृत भी नहीं मिला। यह थी गरुड़ जी की और विष्णु भगवान की पूरी पौराणिक कथा। आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। फिर आते हैं एक और ऐसी पौराणिक कथा के साथ। जय श्री राम, जय श्री कृष्ण, राधे राधे, हर हर महादेव, हर हर महादेव।